कल तक जो समर्थ को बॉयफ्रेंड मानने से भी इनकार कर रही थी, वही ईशा मालविया अब समर्थ के साथ बेड शेयर करती नजर आ रही हैं। दोस्तों भाई ये कहानी बदल चुकी है। चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो भाई ईशा मालविया का ना कोई सही है और ना ही कोई गलत, बस दिखती है तो बहुत सारी कंफ्यूजन जिसमें शायद वो खुद भी हैं और उन्होंने ऑडियंस को भी रख रखा है। आप सभी ने साफ देखा कि कल जब समर्थ की घर के अंदर एंट्री हुई, उस पर जो है बिग बॉस ने पूछा था कि क्या आप इन्हें दिलवाने मकान में रखना चाहेंगी, तो ईशा ने मना कर दिया था। उसके बाद वो फिर कंफ्यूजन में आ गई कि ओहो ये तो मैंने एक अचानक से बोल दिया, ऐसा कर दिया वैसा कर दिया। लेकिन अब हम लाइव फीड के जो नज़ारे हैं, जो क्लिप्स हैं वो देख रहे हैं और वहां पर ईशा जो है वो समर्थ के साथ एक ही बेड पर नजर आ रही है। और कुछ हम लाइव फीड का देख रहे हैं भाई, इनका जो सुबह सुबह का माहौल है वहां पर भी काफी प्यार मोहब्बत चल रही है ईशा और समर्थ के बीच में, है ना, मतलब एकदम टची टची से मोमेंट चल रहे हैं। तो भाई ये सब कुछ क्या है, एक तरफ ईशा मना कर रही हैं वो बॉयफ्रेंड नहीं है, दूसरी तरफ घर में ये सब कुछ हो रहा है एंड माहौल शांत हो गया है, इवन माहौल में काफी प्यार है अब। तो ये जो कुछ भी है भाई, ये शायद हमारी ये उलझन सुलझेगी आने वाले दिनों में। आप सभी को क्या है कहना कमेंट्स में बताइए जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।